दोस्टो आप सबी को मेरा ब्यार बड़ा नमश्वार दोस्टो आज आपके साथ बात करेंगे गंगा जल के बारें में गंगा जल को सास्त्रों में जितना पवित्र माना गया है उतना ही सक्तिसाली भी माना गया है आईवेड में गंगा जल को अमरत बताया गया है तो जोतिस और वास्तु सास्त में गंगा जल संकट के साथ साथ अनिस्ट निवारण करने वाला बताया गया है जीवन में रोजाना गंगा जलके छोटे छोटे उपाय करके आप जीवन में सुक सरमध्धी के साथ आनन का वर्दान पास सकेंगे आजे जानते हैं गंगा जलके इन उपाय के बारे में गंगा जल के उपाय केवल गंगा दसेरा पठीने बलकि धैनिक जीवन में करने से अमोद्ध लाव फ्राप्ठ करते हैं, रुजाना गंगा जल ढाल कर इस्नान करने से रोक सोग दूर होता है, लंबे समय से रोक पीछा ना छोड़ा हो तो गंगा जल डाल कर इसनान जरूर करें घर में रुजाना गंगा जल के छिर्काओं से वास्तु दोस्त दूर होता है सैन कच में गंगा जल छिर्काओं से बुदे सपने नहीं सताते हैं गंगा जल के इसपर्ट से ही नीन भी अच्छी आती है जो लोग कर्ज से परिशान है उनको कर्ज मुक्ति के लिए गंगा जल क्या उपाय करना चाहिए सनिवार को एक पात्र में पानी लेकर उसमें थोड़ा सा गंगा जल डाल कर पीपल की जड़ में अर्पिट करें जिससे आपको ग्रह दोस के कारण होने वाली समस्याओं से मुक्ति मिल सके इसके साथ ही अगर आप अपनी कर्ज से परिशान है तो गंगा जल से कर्ज मुक्ति का उपाय अपनाएं इसके लिए गंगा जल को पीतल के कलस में मौली बान कर घर के उत्तर दिशा में रख दें कर्ज से मुक्ति मिलेगी गंगा जल को सनातन तरफ में बहुत पवित्र माना गया है सास्त्रों में कहा गया है कि इसके इस्तेमाल से कई बीमारियां दूर होती है लेकिं गंगा जल को रखने और उसके इस्तेमाल को लेकर कुछ साथानिया बरतनी जरूरी है जिससे इसका लाव ज्यादा से ज्यादा मिल सकें जान लेते ही इसको प्रियोग करने और रखने की क्या साधानिया करनी चाहिए गंगा जल को हमेशा पवित्र और धातों के पात्र में ही रखें गंगा जल को प्लास्टिक की बोतल में नहीं रखना चाहिए गंगा जल को हमेशा इसान कोड में ही रखना चाहिए जूठे या फिर अपवित्र हातों से गंगा जल को नहीं चूना चाहिए भगवान संकर की पुजा में गंगा जट जरूर प्रियोग करना चाहिए नौकरी पाने के लिए गंगा जल से भरा कांसे का कलस मंदित में दान देना चाहिए वास्तु सास्त की मानि तो उस घट में हमेशा खष्णायां बनी रहती है जिस घट में गंगा जल नहीं रखा होता है इस बात का जिक पुराणों में भी किया गया है कि घट में हमेशा गंगा जल रखा होना चाहिए घर में पवित्र गंगा जल रखनी से पूर्य घर में सुखत उर्जा फैलती है जिससे सुख सफलता और सांती सुनिश्चित होती है परिवार में सुख समर्धी के आगमन के साथ भोजन और धनकी प्राप्ती होती है सभी कस्टों का निवारण होता है तो घर में गंगा जल रखनी के दोस्तों बहुत ही फायदे हैं और इसके उप्योग तो आपने रेखे ही क्या है उमीद करती हूँ आपको ये जानकाजी अथी लगेगी आपने अपना समय दिया उसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार दोस्तों